हेलो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग वैलकम बैक यह है वैलियंट अब्जेक्टिव पार्ट फाइफ वीडियो एंड लेट्स टार्ट हमें यहां पर फाइली फाइट जो करनी है वह रेड गार्डियन के साथ बहुत ही सिंपल फाइट है बहुत ही इजी फाइट है यहां पर लेट्स टार्ट देखते हैं यहां पर क्या है बस इस फाइट में क्या है ना कि आपको जादा से जादा सर्वाइव करना है क्योंकि नेकरो की मिनिमम फाइट अगर हर एक फाइट भी देखो तो मिनिमम पांच मिनट तो लगनी वाले हैं पांच मिनट से जादा मुझे लग ndamage देना है fury gain करकरके अगर damage देते रहना है अगर डामेज देते रहे तो हम easily इसको मार पाएंगे बागी और कुछ नहीं है यार इसमें कुछ नहीं है वह सकता है कभी कभी क्या हेक्टिक हो जाता मंदा उगलियां ठग जाती है डेक्स नहीं हो तो वह unfortunate अगर कभी हो गया तो तो कभी कभी आपको special direct पढ़ जाएगा मेरे ख्याल से शायद से मैंने इसमें एक revive लगाया था मेरे ख्याल से एक revive में निपटाया था मैंने शायद से red guardian को बाकी देखते हैं कब तक यहां पे निपटेगा यह अगर बाकी हमने इसको अभी फिलहाल 73% पर पहुंचा दिया है बड़े easy तरीके से तो चलो अभी 70% पर पहुंच चुका है था गाइस हाँ मैंने आप लोगों के comment देखे बहुत लोगों ने बोला कि गलट टीम लेके गया था मैं निक फियोरी नहीं लेके जाना चाहिए था Kate Bishop ले जाते या उसकी जगा अगर डूम भी ले जाते तो एयर फिशब लेके जाने का लेकिन मैंने एलाइंस वालो से पूछा और एलाइंस वालो ने मुझे कहा कि निक फियोरी ले जाओ ताकि अटाक बढ़ जाए अब मुझे क्या पता था सालोना मुझे गलत information दे दी मेरे को औरी revive लग गए अगर मैं हो सकता है अगर मैं डूम लेके जाता या एबियस मैन लेके आता तो शायद एर वाकर इतने revive नहीं खाता जितने उसने एगाउन के सामने खाए एगाउन को लेकर खाए मेरे revive तो हाँ मैं एबियस मैन यहां डूम लेके आता तो मेरे ख्याल से इतने revive नहीं जाते यहां गर केट बिशब भी लाता तो बहु अब यहां पर मेरे को किसी भी पूरे पात में कहीं दिक्कत नहीं आती है बस अब दिक्कत जो है वो Grandmaster phase 3 में आने वाले क्योंकि वहां पर वाई मैं सोंच रहा था एक टाइम ऐसा आ गया था जब मेरे से कि एगॉन मार खाने के बाद फ्यूरी गेन कर रहा थो और काफी अच्छा डैमेज दे रहा था तो मैंने सोच है अगर इतने रिवाइब लगा ही चुका हूं तो वहाँ पर बीस रिवाइब लगाके पूरा इसका फेस त्री ही निपटा देता हूं तो फिर मेरे वहां से ही ऐ पे हमारी यूज हो चुकी है और हमने इसको अपना बो Draw करने 2 कि स्वाइब यहां पे और रूटिड हो तो ब्लॉक डैमिज लेना ही पड़ेगा वरना डेक्स करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा फिलहाल हमने इसको लगबग लगबग जो है ना ओके स्पेशल तू यहां पर आराम से स्पेशल टू डेक्स यहां पर अपना रैलिक भी यहां पर आधा है इसको लगा था शायद मुझे क्योंकि इसे साले ने शोड़ दिया में डेक्स करने के चक्रों में गया था हां देखरे हो अराम से यह सोलो हो जाती फाइड ऐसी कोई बात नहीं है बस यही है कि स्पेशल वन डेक्स करने के चक्रों में गया मैं और यहां है मार पड़ गई बाकी एक रिवाइव मार के आता है जल्दी से इसको निपटाते हैं बस यह 13% ही बचा है और यह निपटने वाला है मेरे ख्याल से 11% रहा गया है और 10,9,8,7 अराम से हमने इसको 6,5,4,4% रहा गया भाई यह मेरे ख्याल से निपट जाएगा अभी के 10% एंड यह से स्पेशल छोड़ा अन ब्लॉक एबल आइडों नो क्यूं हो रहा है शायद नोड होगा कोई शाय ओके टू वन एंड डन चालो यह फाइट हुई 30,000 कब लीड़ गणाय में जा रहा था भाई और तेरी की जलते जो की ड्राइगन मैं नहीं ओके साम विलसन के फाइट है लेकिन उससे पहले हमारा यह डेड़ पूल ट्रेजर ट्रेजर डेड़ पूलॉइड इसके साथ भी तो फाइट अब आई यह बंदा भी तो एंबिश कर गया मतलब टोटल आप लगा लो की 15 नहीं 16 17 फाइटे हैं एक नेक्रोपाथ में टोटल 17 फाइटे आती है हां इसको मारना इजी है क्योंकि हेल्थ पूल बहुत कम है लेकिन इस पर कैप लगा हुआ है इसे दार डैमेज यह लेगा नियों दूसरी बात यह कि इस पर फेज आते हैं इसके आपको मिशन्स पूरे करने पड़ेंगे तब जाके डेड़ पूलाइड जो है वो मरेगा मै यह पहले एंबुश में सीख लिया था दूसरे एंबुश में मैं पूरा रिवाइब करके आया था अपने अब चाहे जो भी हो इसको निप्टा ही देंगे बाकी हां विफ कर दिया है मैंने इसका इंडिस्ट्रॉक्टिबल जो है वो हट चुका है यहां पर मार लेना चाहि है एक से किंड़ एक लूंड वहले है ठीक है अन ब्लॉकिबल है तो हम औरे शिट चलो अच्छी बात है इसने अगर हमको अरे भाई इसने डैमेज दे दिया लेकिन ओके यहां पर इसने लेकिन कोई फायदा नहीं अगर फ्यूरी भी है आपके पास तो भी कोई फायदा नह लेकिने वाला नहीं है दस परसंट रहे गए है टोटल साथ छे पांच चार तीन दोएंट साथ मैंने स्पेशल चोड़ दिया और डैट पुलाइड जो है खातम हो चुक है अब जाना है सैम विल्सन पे लेट सी एंड सैम विल्सन को निप्टाते हैं जल्दी से जल्दी ओक हैंगे अब इस वाइड में मुझे याद है मैंने सारे के सारे चार्ज हों थे ना वो खतम करवा दिये थे उसके बाद में क्या हुआ कि सैम विल्सन पूरी ही फाइट में अनब्लॉकेबल हो गया और शायद फिर में नॉक आट हुआ था बीच में गलती हुई थी कोई यहा रिवाइब में नॉक आट हो गया और शायद जहां तक मेरे को याद आ रहा है साम विल्सन शायद एक रिवाइब या दो रिवाइब लगे थे इसमें शायद से दो रिवाइब लगे थे बाकि देखते हैं अभी क्या होदा फिलहाल तो हमने इसको स्पेशल टूप दिकत नहीं है मुझे उस चीज से डाले तो डाले कोई दिकत नहीं है हम अराम सी प्यूरिफाइब कर लेंगे है ऐसे कोई बात नहीं है क्रिटिकल शॉट मारना है यहां पर मेरी कोशिश यही थी कि बार बर स्पेशल वन ही इसका स्पैम कर रहा हूं लेकिन कभी-कभी स्प लगा नहीं यह ब्लीड इम्यून है क्या इसे इम्मुनिटी तो दिखाया नहीं इसमें आड़ों नो क्यों नहीं लगी ब्लीड यार ओके फाइन कोई बात नहीं जो हुआ सो हुआ आइंड आटो ब्लॉक भी फेल हो जाएगा क्यों हमारे पार ट्रू एकुरेसी है यह आट का मुश्किल फाइट नहीं थी वो भी इजी रही मेरे लिए बाकि अगर देखा जाए हमने अरे फिर ब्लीड का डैमेज नहीं मिला इसको नो नो क्यों ऐसा क्यों हो रहा है वाई ब्लीड अगर मिलना तो चीगे था यार चलो कोई नहीं फिर से एक और बाद करेंगे लेट सैम विलसन का हम बार बार स्पैशल स्पैम करवा रहे हैं देख रहे हो आप लोग चार्ज कितने रहे हैं इटी थ्री चार्ज रह गए हैं आप उससे कम हो गए हैं ऑके जैसे ही रैलिक बन रहा है रैलिक छोड़ दो क्योंकि चार्ज वही बढ़ाएगी सिक्स टार का लाते यहां पर अब मेरा यही मकसद रहेगा कि बार बार इसका स्पैशल टू ही स्पैम करवाओं मैं क्योंकि स्पैशल टू पर बेजा और एक भी डेक्स मिस हुआ तो फिर हमारे लग जाएंगे बाकी देखो यहां पे स्पैशल टू अगेन मैंने ठोका इसको अब लगा पहले क स्पैम करवाने की ट्राइ कर रहा हूं मैं डेट सुको कॉंबो हम बना चुके 67 पर संट पर इसे पहुंचा चुके हैं जोड़ दे बहुत ही बढ़िया अब यहां पर हम इसको मारना शुरू करते हैं ओके यहां पर एक और हिट हमने पूरा कॉंबो लगा दिया छे वाला अ ब्लीड मिल गया 6300 मिल रहा है कि मैंने चाहता है यह इस्पैशल त्री पर जाए इम डाल की सिनर्जी है अभी मेरे पास वह बच जाओंगा मैं उससे कोई बात निया लेकिन मैं चाहता नहीं कि अभी खतम हो जाए ओके फिलहाल यहां पर 58 पर संट पर हम पहुचा चुके अ यहां पर मेरा रैलिक रेडियो हो चुका है 200 का कॉम्बो में बना चुका हूं इस पर रैलिक मैंने रिलीज कर दिया अपना 37 चार्ज वापिस से हो चुके हैं यह हमने 215 को कॉम्बो बनाया यहां पर स्पैशल वन डेक्स किया बहुत ही बढ़िया और साथ ही साथ में एक औ डाइस के ऊपर शायद कॉम्बो बनाया था मैंने 257 कुछ ऐसे समती है अभी यहां पर यहां पर मैंने रैलिक भी रिलीज कर दिया अपना 28 27 26 चार्ज यहां पर हमने स्पैशल भी छोड़ दिया है अजस्टोब की स्पैशल 3 वे ना पहुंच ए ठीक है बढ़िया और 56 को चुके है यहां पर एंड यहां पर मार ना फिर से शुरू कर दिया हमने 262 263 अगेन 257 याद था मुझे मैंने तो उससे भी ज्यादा कॉम्बो बनाया था यहां पर 17 चार्ज अभी भी जब तक पूरे चार्ज खतम नहीं होता है तब तक मैं मरता नहीं मुझे याद है और ह मैंने जल्द बाजी कर दी उसका स्पैशल का जो एनिमेशन है वो खतम ही नहीं हुआ था मैंने उसमें जल्द बाजी कर दी थी तो इसलिए मुझे वह सीधे हैड डॉन पड़ा मतलब उसका स्पैशल बाकी देखो नाइन कॉम्बो रह गया है अरे यहां पर चार्ज जो है पर होता किया अब मुझे पता चला था यहां पी अन्डॉकेबल होता था वरना मुझे भी नहीं पता था कि यह चार्ज खतम होने पर असल में होता क्या है अगर देखा जाए तो हमने इसको स्पैशल टू पर स्पैम करवा दिया है अब यहां पर एक ही चीज है कि हमडाल की सिनर्जी अगर बचाएगी तो बचाएगी बाकी ओके मैंने इसको स्पैशल ट्री पर दिया था यह दिक्कत हुई थी कोई बातिंग्स चलो ओके हम डाल की सिनर्जी शायद बचाती है मुझे कि नहीं कि नहीं कि बचा लिए एक बर ओके हम यहां पर स्पैशल ट्री छोड़ने वाले आप यहां पर कॉंबो चलाएंगे क्योंकि हमारा डैम हमारी फ्यूरी का फिसारी थी थर्टी फॉर का कॉंबो बाई सहाब री थर्टी फॉर्ती ए्फी नाइसमेंगे को मुअर्फ टूरी फॉर्टी को गॉंबो बनाया था वाई अमने शैरे फिसर्ड ऑ़ करका औके थे पर में आने वाले पार्ट में इसपार्ट में भी कहन dif कि पाथ मुझे नहीं था पास में एक फाइट मुश्किल पड़ी मेरे को वो एरवाकर की तो मैंने सोचा नहीं था कि वो मुश्किल पड़ेगी बट वो पड़ गई और दूसरा जो था वो ग्रैंड मास्टर मुश्किल था मेरे लिए बहुत ही जादा मुझे क्योंकि वहां पर जो मैंसब होना था वो चुली में बहुत जादा मैंसब हो गया लेके जाना चाहिए था मतला मेरे को 100 रिवाइब लेके जाने जाए थे मंगर हंडर नहीं लगे मेरे इसको मतलब यह है कि इसको पॉवर गिन होता रहेगा जब तक आप इसका पॉवर स्टन नहीं करते आप इसका पॉवर गिन नहीं हटा सकते बाकी देखो यहां पर यहां पर यह फाइट जो है मैंने शायद तीन रिवाइब में निप्टाई थी यह वली फाइट मेरे को लगा था यह मुश्किल होगी क्योंकि पॉवर गेन की विजह से हम पॉवर कंट्रोल भी करना था लेकिन यह तीन रिवाइब म और बहुत अच्छा प्रफॉर्मंस दिखाया मैंने यहां पर क्योंकि मैं पांच रिवाइब लेके जल रहा था लेकिन मैंने तीन रिवाइब में ही इसको निप्टाया था तो मेरे लिए तो बैटर ही था यह साइकॉलजी इफेक्ट जो था वो मेरा मतलब कि मैंने यह दे और जैजिए रना कम करना अपने आपको पूरा शान्त रखना रिल्याक्स रखना न क्ल्स में ये किसी भी या था अपनी रिलाइक्स रखना जब रिलाक्स रखोगे तब ही आप जो डिसीज़न है न वह बहुत जादा अच्छे लोगं कि प्रेशर में आके बहुत ही हमेशा आपको आगे after effects दिखाएगा उसमें consequences आपको face करने ही बढ़ेंगे जब भी relax चाहे कुछ भी हो लाइफ में चाहे कुछ भी हो यहां गेम के बारे में भी अग्रिकेंट गेम के context में कुछ भी हो रहा हो हमेशा decisions जो है ठंडे दिमाग सिलने चाहिए सबर करके लेने चाह सकते हैं क्योंकि मैंने observe कि अपनी life में भी बाकी कोई life में भी और देखा है मैंने तो यहां पर I think यह पहला रिवाइव है शायद से इसको लगाने का इसको मारने का and let's try again और इसको हम जल्दी सी जल्दी निम्टा सकते हैं यहां पर हमें एक हिट्रेसिव्ट होगी that's why हमें फ्यूरी मिल गए एंड इसने स्पेशल 3 छोड़ दिया हम्डल की सिनर्जी एक बार हमें बचा लेगी and यहां पर हमें हम्डल की सिनर्जी ने बचा दिया अच्छी बात यहां कि हमें फ्यूरी मिल गया है बाकी यह देखो यह साला वो था अंस्टॉपिबल था that's why हम इसको मैं 10 पर यह दो स्पेशल 3 बना रहा था ताकी मैं इसको इसको कर दिया इसका मतला पॉर गइंद भी일स का रॉख दिया था हम हम इसको आराम से ओर उर कोमब Congressman मार सके बाकि देखते हो देखो हम्डाल की सिनर्जी तो खतम हो चुकी है यहां पर यह बंदा जो है 55% 54% पर पहुंच चुका है यहां पर चला गया है और मैंने आपने स्पेशल चोड़ दिया लेकिन चल रही थी इसकी तो मेरे लगता स्टान होगा यह यहां पर शायद मेरी हम्डाल की सिनर्जी खतम हो गई है यहां होगे होगे ओके फाइन चलो एक रिवाइव हमारा खतम हुआ दूसा रिवाइव मार के आते और देखते हैं अभी कितना बच करूंगा यहां पर शोड़के बैटल ग्रांड पुष करवाना है करना करवाना मुझेggakने कंठेंट कर वाना कर वां आप लुग मुझे कॉंटेंड कर सकते हो वीडियो के डिस्रिप्शिन में सब्सक्राइब है आप लोग देखो तो सही इंस्टाग्राम का आईडी दे रखा है मैंने वहाँ पे अपने मुझे कॉंटेक्ट करो मुझे मैसेज करो फ्री होने पर मैं रिप्लाइज जुरूर करूंगा एंड देख लूंगा मैं क्या कंप्लीट करना है आप लोगों को तो मैं यह हमने इस सब्सक्राइब करूंगा बाकी देखते हैं यहां पर इसने पावर गेन अपना स्पेशल छोड़ दिया इसका मतलब यह की पावर गेन भी गायब हो गया इसका ओके स्पेशल टू देखे वैसे डैमेज ही मिलेगा ब्लीड तो मिलेगा नहीं इम्मुनिटी है साले को बाकी इस चान इमिनून तो वैसी है यहां पर यह छोड़ा इसने स्पेशल टू में चा रहा था हाँ छोड़ दिया इसने फिर से इसका चला गया है 39 पर हमने इसको पहुंचा दिया है यह दूसर रिवाइव इसके बाद रिवाइव लगता है इसके बाद निबट जाता है यह बाकी देखो मेरा रेलिक भी रेडियो हो चुका है ओके यहां पर इसने पावर गेन ओके स्पेशल छोड़े मुझे ल यहां पर शायद हैंडल की सिंदर्जी बची है कि नहीं हां बच गिए बच गिए बच गिए बच गिए नाइस अब कोई साला अंस्टॉपिबल है that's why मैं इसको जारे डैमेज नहीं दे पाऊंगा बाकी देखते हैं यहां पर स्पेशल मन में ने स्पैम मारा 33% ओके यहां जो तीसरा रिवाइव है यह शायद मेरा हां इसमें इनिपट जाएगा ओके फाइन हमने इसको इंट्रेप्ट कर लिया है 29% पर पहुंच चुका है बाकी स्पैशल स्पैम करवा दिया है यही हमारा प्लैन था कि स्पैशल स्पैम हो ताकि हमारे को एक विंडो मिल जाए थो यहां पर कॉंबो चला दिया मैंने स्पैशल टू छोड़ दिया है 25% पर बचा हुआ है अभी भी यह स्पैशल स्पैम करवा दिया ठीक है यहां पर 24% पर पहुंच चुका है यहां फिर से हम इसको निप्टाने वाले हैं फिर से यह हमने चार जो है ना बनते रहे 22% मैं चा तो दा रहा था यह स्पैशल छोड़े स्पैशल ही छोड़ रहा था वो बार बार दिसके वेजह से हमी यह विंडो मिल रहा था बार बार इसको मारने happens और इसका मतलब यह है कि हम जादा देर सर्वाइव कर पा रहे थे इस वाइट में सर्वाइव करने का मतलब यह है कि आप डैमेज प्रोवाइट करोगे ही करोगे तो यही चांस यही ट्रिक थी इस वाइट में जादा देर सर्वाइव करने का पहले चांस में मैंने बहुत अग्रेसिव खिलने के ट्राइ किया लेकिन वहाँ पे हम जादा देर टिक नहीं पाए हाँ डैमेज जरूर दिया हमने लेकिन जादा देर टिक नहीं पाए और इसकी वेज़ेसे हम नौकवट होगे दूसरे में थोड़ा जाद देर सर्वाइव किया तो हमने इसको थोड़ा बोथ और डैमेज प्रोवाइड किया पहले का कंपरिजन में तीसे चांस में हमने और थोड़ा ट्रिक लगाया है ताकि जाद देर सर्वाइव हो एंड इसको आराम से हम निपटा पाए बाकि साला अ आप कॉर्णर पर करते हैं काफी देर पहले ही देख लिए एक्चुली में काफी देर से पता है सबको पता ही होगा लेकिन जिसको नहीं पता अगर आप डिफेंडर को कॉर्णर कर लेते हो तो ज्यादा चांस बढ़ जाते हैं वो अपने स्पैशल छोड़ेगा बाकी देखो और यहां पे और फिर से अब अच्छी बात है कि स्टन हो रहा है क्योंकि पॉवर गेन गायब हो जागा उस चीज से वरना अगर पावर गेन चल रहा होता तो हम निपट गए होते हैं यहां पर हमने फ्रेलिक छोड़ दिया है यहां पे हम फिर से इसको पूरा को तीन हीट क तो आई होप की यह मर जाए अब एंड फो ट्री ऑके 3 परसंट बचा हुआ है यहां पर थी परसंट फोड़े स्पेशल के छोड़ दिया बहुत ही बढ़िया बहुत ही क्लोस कॉल था यह साले का special 3 1 नहीं वाला था and यहां पर 2% 1% and I think it's done yes it's done and Dragon Man को हमने तीन रिवाइब में निप्टा दिया था next fight जो थी वो Captain America Infinity War के साथ थी I hope आप लोगों को पसंद आए like comment जरूर करना and मिलता हूं next part में तब तक लिए bye bye